मंडी के चोहटा बजार में युवा कॉंग्रेस के मुखे मंतरी का पुतला फूंकने के मनसूबों पर पुलिस ने पानी फिर दिया युवा कॉंग्रेस की और से विरोध परदशन और पुतला फूंकने की पुलिस को पहले ही जानकारी मिल गई थी जिसके चलते एतिहासिक चोहटा बजार पुलिस की चावनी बन गया था चोहटा के हर चोहराए पर पुलिस के जवान तेनात थे वहीं पर कई पुलिस वाले सादे लिवाज में भी मौजूद थे एसपी मंडी भुपेंदर कवर ने चोहटा बजार में भी तेनाती दी जैसे ही युवा कॉंग्रेस के कारे करता गांधी भावन से निकले पुलिस के जवान पुतले पर जपट पड़े पुतले को लेकर पुलिस और युवा कॉंग्रेस के बीच चिना जपटी हुई और खी चातानी जारी रही अंत में पुलिस वालों ने पुतला च्छीन लिया मंडी जिला कॉंग्रिस अध्यक्ष दीपक शर्मा वा युवा कॉंग्रिस संसिदी अक्षितर उपाध्यक्ष अनिल शर्मा ने आरोप लगाया कि परदेश सरकार पूरू कॉंग्रिस सरकार दोरा लिये गए फैसलों को आए दिन बदल रही है परदेश सरकार राजनेतिक द्वेश की भावना से कारे करती है जिसके कारण हजारों करमचारियों को तबादले में व्यस्त किया जा रहा है वहीं समूचे परदेश के अंदर कानून विवस्ता पूरी तरह चर्मरा चुकी है उन्होंने कहा कि हर रोज बरतकार की घटनाएं सामने आ रही है जिनके खिलाफ यूवा कॉंगरेस ने आवाज उठाने की कोशिश की तो सेंकडों कारे करताओं पर जूटे केस बना दिये गए उन्होंने आरोप लगाया कि परदेश के अंदर भाजपा सरकार लोगतंतर का गला घोट रही है यूवा कॉंगरेस ने आगा किया कि अगर उनकी बातों को नजर अंदाज किया गया तो आने वाले समय में बड़ा आंदोलन करने से भी यूवा कॉंगरेस गुरेज नहीं कर परदेश के हजारों करमचारियों के तबादले हो चुके हैं एक करमचारी को تीन तीन बार बदला जा चुका हैं। साथ ही साथ जो कानून वेवस्ता है वो बुरी तरह से चर्मरा गई है आए दिन नवालिंक बच्ची theorem के साथ रेफ हो रहे हैं और जो पुरव की कॉंग्र पर्देश युवा कॉंग्रेस के आवान पे युवा कॉंग्रेस मेली जिला ने राज जिला अधिश के मार्दम से सोबा इसमें जो मेन जो मुद्दा था भिरोजगारी मेंगाई बरस्टाचारी और जो तबादनों पे जो सरकार का ध्यान है जो एक प्रतिशोत की राजनिती के तहँ तो एक जो काम कर रही है पर्देश सरकार और जो कॉंग्रेस सरकार ने जो संस्थान घुशित किये गया हैं उनकी नोटिफिकेशन को रद करना है जिससे युवाव में आक्रूश है और आज हमने देखा कि यहाँ पे मंडी को एक पुलीस चावनी के तौर पे तब्दिल किया गया है यह अगर पुलीस पर्षासन और वास्ता लौ एंड आउडर को के लिए लगाई होती तो प्रदेश सरकार की यह नोवत नहीं होती है आज आम युवा देरोजगारी से तरस्त है मैं नायम में गाई से तरस्त है आज जो प्रदेश की स्थिती बन रही है इसकी सिद्धे जमेवार केंदर सरकार केंदर की मोधी सरकार और हीमालचल की सरकार है अभी हम प्रदेश सरकार को आगा करना चाते हैं कि अभी तो ये ट्रेलर है, अभी तो फिलम बाकी है अगर इसी प्रकार से वो प्रतिशोत की राजनीती के तहती अगर काम करना उन्होंने बंद नहीं किया तो उनको पला चलेगा यहां के लोग यहां के शांती बीन लोग अपने हकों के लिए अपने आवाज को बुलंद करने के लिए किसी भी सब्दा को उखाड़ फैंकने में सक्षम